हाँ तो भाई दो खबर, डिस्क्लेमर आपने पढ़ लिया। अगर आपने डिस्क्लेमर अच्छे तरीके से पढ़ लिया है तो अब मैं खुल के बात कर सकता हूँ। दोस्तों अगर आपको इस crypto करेंसी मार्केट से आने वाले छः से आठ महीने में easily ten, fifteen, twenty x कमाना है तो ये वीडियो आपके लिए है। तो आज की वीडियो कंप्लीटली बेस्ड है zksync ecosystem के ऊपर। इस इकोसिस्टम में क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, zksync का जो अपना टोकन है उसकी फ्यूचर में क्या प्राइस हो सकती है, क्या इनका सेकंड Airdrop भी हो सकता है, अगर इनका Airdrop नहीं होता तो इनके सिस्टम में कौन से डैप्स हैं जिनको आप यूटिलाइज कर सकते हैं जो फ्यूचर में अपना Airdrop कर सकते हैं, आपको अच्छा बेनिफिट हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें मैं वीडियो में कवर करने वाला हूँ, बस आपको वीडियो पूरी देखनी है। नेटवर्क को लेकर जो भी डिटेल्स हैं वो आपको इस पेज के ऊपर मिल जाएंगी। एक एक चीज़ को मैं यहाँ पर नहीं पढ़ने वाला, आप इस पेज के ऊपर आकर सभी मैट्रिक्स को यहाँ पर एनालाइज कर सकते हैं कि भाई यहाँ पर नेटवर्क के ऊपर कितनी एक्टिविटी है, महीने में कितनी ट्रांजैक्शंस हो रही हैं, कितने इनके यूजर्स हैं, कितनी वैल्यू यहाँ पर लॉक्ड है। तो ये जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आप यहाँ से ले सकते हैं। बाकी अगर बात करेंगे टोकन की तो इसकी जो मार्केट कैप है, अभी की जो इसकी मार्केट कैप है वन बिलियन भी नहीं है, हाफ बिलियन जो है इसकी मार्केट कैप है। और अगर बात करेंगे फुल्ली डाइल्यूटेड वैल्यूएशन की तो थ्री बिलियन जो है फुल्ली डाइल्यूटेड वैल्यूएशन है। रफली seventeen percent of the tokens यहाँ पर मार्केट में सर्कुलेट कर रहे हैं, बाकी के जो तिरासी परसेंट हैं वो अभी मार्केट में आना बाकी है। tokenomics की अगर हम बात करते हैं तो ये जो बाकी के टोकन्स हैं आने वाले चार साल में स्लोली स्लोली यहाँ पर अनलॉक होंगे। लेकिन मज़े की बात क्या है कि इनका जो नेक्स्ट अनलॉक है वो जो है जून जुलाई में आने वाला है। दो सौ उनतालीस डेज यहाँ पर रिमेनिंग है, रफली सात से आठ महीने का टाइम यहाँ पर रिमेनिंग है। उसके बाद भी ऐसा नहीं है कि भाई सारे टोकन्स जो है एकदम से मार्केट में आ जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तीन साल का टाइम है, लीनियरली थोड़े थोड़े टोकन्स जो है वो मार्केट में आना स्टार्ट होंगे। तो ये जो टेबल है यहाँ से हमें क्लियरली पता चल रहा है कि आने वाले सात से आठ महीने तक यहाँ पर कोई भी एक्स्ट्रा सेलिंग प्रेशर नहीं है। जो टोकन मार्केट में सर्कुलेट कर रहे हैं वही टोकन सर्कुलेशन में होंगे। प्राइस चार्ट की अगर हम बात करें तो पिछले तीन चार महीने का चार्ट आपके सामने है। स्टार्टिंग के एक से दो महीने यहाँ पर कुछ सेलिंग प्रेशर था, उसके बाद से इसने जो है एक अप ट्रेंड बनाना स्टार्ट किया है। स्लोली और ग्रेजुअली ये मूव कर रहा है अपवर्ड। मेरी कैलकुलेशन में पिछले तीन चार महीनों में crypto करेंसी मार्केट में जो फियर के वेव्स आए थे, भाई जर्मनी सेल कर रहा है, एम टी गॉक्स जो है बहुत सारे बी टी सी जो है मार्केट में डंप करने वाला है क्योंकि यूजर्स को मिलेंगे और वो जो है डंप करेंगे। इस तरीके के बहुत सारे फियर वेव जो है हमने crypto करेंसी मार्केट में देखे हैं। अब जिनको सेल करना था मेरे हिसाब से ज़्यादातर लोग जो है सेल कर चुके होंगे। अब बचा कौन होगा? वही लोग जो कि प्रोजेक्ट में बिलीव करते हैं, जो कि समझते हैं कि आने वाले टाइम में ये प्रोजेक्ट बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। आपको यहाँ पर देखना है कि भाई इनके इन्वेस्टर्स कौन है, कौन लोग हैं जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को फंड किया है। पहले तो आप ये देख लो कि चार सौ अट्ठावन एट मिलियन डॉलर्स इन्होंने रेस किए हैं और अभी की जो मार्केट कैप है पाँच सौ पचास मिलियन डॉलर के अराउंड है। फुल्ली डाइल्यूटेड भी जो है थ्री बिलियन के अराउंड है। तो कोई बड़ी बात नहीं है, मतलब कि जिन्होंने यहाँ पर इन्वेस्ट किया है वो कोई बड़े फायदे में नहीं है। यूजुअली इस टाइप के जो इन्वेस्टर्स होते हैं इनको hundred x, two hundred x, five hundred x का इजीली प्रॉफिट होता है। अभी की अगर हम सिचुएशन देखें तो भाई इस प्रोजेक्ट ने रेस कितना किया है, तकरीबन हाफ बिलियन, और फुल्ली डाइल्यूटेड वैल्यूएशन कितनी है, थ्री बिलियन। तो मतलब कि ये जो इन्वेस्टर्स हैं ऑन एवरेज यहाँ पर ओनली सिक्स एक्स जो है प्रॉफिट में है। वो अलग बात है कि जो शुरू में यहाँ पर इन्वेस्ट किया होगा उसके जो मल्टीपल्स हैं कुछ ज़्यादा होंगे क्योंकि उनको कम वैल्यूएशन के ऊपर टोकन्स मिले होंगे, लेकिन ऑन एवरेज ये जो इन्वेस्टर्स हैं यहाँ पर सिक्स एक्स जो है प्रॉफिट में है। इन्वेस्टर में भी आपको एक चीज़ देखनी है किन किन को ये टोकन्स मिलेंगे। सबसे पहले आप देख लें बिट डाओ। अब ये बिट डाओ कौन है, तो भाई आप यहाँ पर आके देखें, ये टोकन है बायबिट का, ये टोकन था, अब इसका नाम चेंज हो गया है मेंटल। मेंटल इसका नया नाम है। टोकन किसका है भाई, बायबिट का, एक्सचेंज का टोकन है। तो ये जो बिट डाओ है यहाँ पर दो सौ मिलियन इन्वेस्ट करके बैठा है। क्या लगता है आपको ये जो है इसको पंप करेंगे या नहीं? ये जो एक्सचेंजेस हैं यहाँ पर आप देखें O K X, Bybit, crypto dot com, उसके अलावा भी अगर आप इन्वेस्टर लिस्ट में देखेंगे तो A sixteen, crypto, blockchain dot com, बड़े बड़े नामी गिरामी यहाँ पर इन्वेस्टर्स हैं। और ख़ास तौर पे जब एक्सचेंजेस की इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर होगी तो वो इसको पंप करेंगे। They will pump it, they will pump it very hard. So here is opportunity. यहाँ पर मुझको एक अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है। चार्ट के हिसाब से अभी ये फिफ्टी परसेंट डाउन है, ठीक है। इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। पिछले रेजिस्टेंस तो ये ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है। अब यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस है नाइनटीन ट्वेंटी सेंट के अराउंड, तो यहाँ पर ये छोटे मोटे दो तीन रेजिस्टेंस हैं, जैसे ये ब्रेक होंगे तो ब्लू स्काईज अहेड। फिर जिस तरीके से ये भागेगा तो कहना मुश्किल है कि भाई ये रुकेगा कहाँ पर, लेकिन फिब रिट्रेसमेंट के थ्रू कुछ आइडिया हम लगा सकते हैं कि भाई कौन कौन से लेवल्स हैं जहाँ तक ये जा सकता है। तो इसका जो हाई पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पर थर्टी सेंट के ऊपर ये ट्रेड किया था, क्योंकि काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि सर ये जो विक है इसको आप काउंट ना करें। नहीं भाई, काफ़ी टाइम तक इसने थर्टी सेंट के ऊपर ट्रेड किया था और ये जो बॉटम है इसका एट सेंट के अराउंड है। तो हाईएस्ट से लोवेस्ट प्राइस के ऊपर मैं जा रहा हूँ। अब आप यहाँ पर देखें, एक बार ये जो ट्वेंटी टू सेंट वाला लेवल है इसको ये डिसाइसिवली ब्रेक करता है तो नेक्स्ट लेवल कहाँ पर है, सिक्सटी सिक्स सेंट के अराउंड, तो सीधा थ्री एक्स। उसके बाद अगर हम बात करें अगले लेवल की तो वो हमें जाके मिलता है two point four three dollar के अराउंड। अगर इससे ज़्यादा हम आगे नहीं भी जाते, सिर्फ और सिर्फ यहीं तक की कैलकुलेशन करते हैं, ये जो आठ नौ डॉलर की बात हो रही है इसको तो हम छोड़ ही देते हैं, सिर्फ यहाँ पर कंसीडर कर लेते हैं कि भाई अगले बुल मार्केट में दो ढाई डॉलर तक इसकी प्राइस जाएगी। तो उस हिसाब से भी आप देख लें कि अभी जो इसकी प्राइस है तकरीबन फिफ्टीन सेंट के अराउंड है। दो ढाई डॉलर अगर हम कंसीडर करते हैं, अभी की जो प्राइसेज हैं उससे इजीली हम कंसिडर कर रहे हैं कि भाई फिफ्टीन सिक्सटीन एक्स का प्रॉफिट यहाँ पर होने वाला है। अगर हम कंजर्वेटिव भी रहें तो यहाँ पर इजीली टेन ट्वेल्व एक्स का प्रॉफिट होने वाला है। एक छोटी सी कैलकुलेशन और कर लेते हैं। इक्कीस बिलियन जो है इसकी सप्लाई है। हम मान के चलते हैं कि भाई दो डॉलर को ये हिट करेगा। आने वाले साइकिल की बात हो रही है, मतलब कि आने वाले छः से आठ महीने में forty two billion fully diluted market cap. आने वाले साइकिल में और पिछले साइकिल में एक फ़र्क है। पिछले साइकिल में जो पैसा होता है, आने वाले साइकिल में उससे ज़्यादा पैसा मार्केट में होता है। पिछले साइकिल से मैं कंपेयर कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों, तो पिछले साइकिल से मैं कंसीडर कर रहा हूँ। बात कर लेते हैं कार्डानो की, तो पिछले साइकिल में नब्बे बिलियन इवन सौ बिलियन को भी इसने टच किया था। विक इसने मारी थी जो कि यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं हुई, लेकिन नब्बे बिलियन पिछले साइकिल में नब्बे बिलियन है। मैं बात कर रहा हूँ आने वाले साइकिल में zksync सिर्फ और सिर्फ बयालीस बिलियन को भी हिट करेगा, तो zksync की जो वैल्यू होगी तकरीबन टू डॉलर के अराउंड। कार्डानो कोई अकेला एग्जाम्पल नहीं है, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। बात कर लेते हैं पोल्काडॉट की। पिछले साइकिल में पचास बिलियन की वैल्यूएशन को इसने क्रॉस किया। अभी जो अल्ट कॉइन्स हैं वो नब्बे परसेंट अस्सी परसेंट डाउन है। अभी आप इसकी मार्केट कैप देखें तकरीबन सेवन बिलियन के अराउंड है। पिछले साइकिल की हम बात कर रहे हैं फिफ्टी सिक्सटी को इसने टच किया। ये जो कुछ कैलकुलेशंस मैंने आपके सामने रखी हैं, इससे ये बात क्लियर हो जाती है कि फोर्टी फिफ्टी बिलियन इसके लिए हिट करना कोई बड़ी बात नहीं है। इससे पहले भी बहुत सारे कॉइन्स ये वाली मार्केट कैप को रीच कर चुके हैं। सो इसकी प्राइस को लेकर मेरी एनालिसिस दो ढाई डॉलर के अराउंड ये इजीली हिट करेगा और मैं जो है डेढ़ डॉलर के बाद सेल करना स्टार्ट कर दूंगा। जैसे ही मेरा पैसा दस गुना होगा तो थोड़ा थोड़ा सेल करना मैं स्टार्ट कर दूंगा। ये मेरी स्ट्रेटजी है, कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो मैं करता हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो मुझे ये अपॉर्चुनिटी दिखाई दी, मैंने आपके साथ शेयर करी। प्राइस को लेकर इतना ही। अब हम बात कर लेते हैं कि क्या इसका यहाँ पर सेकंड Airdrop हो सकता है। तो मेरे भाइयों, इनके जो इंटर्न्स हैं, मतलब कि टीम मेंबर्स हैं, उन्होंने क्लियरली कह दिया है कि भाई यहाँ पर कोई भी सेकंड Airdrop नहीं है, इस किस्म की बातें ना करें। इसका कहने का मतलब है कि भाई कोई पोस्ट ना करें, कोई वीडियो ना बनाएं, लोग जो है इससे एक्सपेक्टेशन लगा लेते हैं और ये जो है मिसलीडिंग चीज़ है, लोगों को मिसलीड ना करें, ये सारी चीज़ें। अब सेकंड Airdrop होता है कि नहीं होता, मैंने आपको हमेशा ये चीज़ कही है कि भाई आप यहाँ पर वेब थ्री की दुनिया में जो भी काम करते हैं उसको आइसोलेट करके मत देखें, एक जगह से नहीं तो दूसरी जगह से आपको यहाँ पर बेनिफिट हो जाता है। तो वेदर सेकंड Airdrop हो या ना हो, आप जो है नेटवर्क को यूज़ कर सकते हैं। अभी कुछ टास्क हैं जो कि आपको करने हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले आप यहां पर देखें ऑप्टिमिज्म ने यहां पर अपना पांचवा Airdrop किया है। ऑप्टिमिज्म पांचवा Airdrop कर चुका है। zksync की अगर हम बात करें तो इन्होंने एक ही Airdrop किया है। Airdrop से पहले इन्होंने कहा था कि thirty three percent of the tokens जो है बिलोंग करते हैं कम्युनिटी को। थर्टी थ्री परसेंट तो छोड़ो, अभी की अगर हम बात करें तो सिर्फ और सिर्फ सेवनटीन परसेंट मार्केट में सर्कुलेशन में है। ये सारे के सारे जो सेवनटीन परसेंट है लोगों को नहीं मिले। तो डेफिनेटली मेरे हिसाब से यहाँ पर चांस है, मेरे हिसाब से यहाँ पर चांस है।
लोग कहते हैं कि भाई ये बातें ना किया करें, बेसिकली ये कमिट नहीं करना चाहते, ये कंफर्म नहीं करना चाहते, लेकिन फ्यूचर में यहाँ पर एक चांस है कि zksync का Airdrop हो। तो इन केस अगर यहाँ पर इनका Airdrop होता है तो आपको क्या करना है, नेटवर्क को तो आप यूज़ करेंगे जो कि बहुत ही सिंपल है, उसमें मुझे कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर गवर्नेंस में भी आपको पार्टिसिपेट करना है। अगर आप इस टोकन को होल्ड करते हैं तो यहाँ पर गवर्नेंस में भी आपको पार्टिसिपेट करना है। मैं आपको करके दिखा देता हूँ। वॉलेट यहाँ पर मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। कनेक्ट वॉलेट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, मेटामास्क या रेबी वॉलेट, जो आपको सही लगे वो आप चूज़ कर लें। रेबी वॉलेट के थ्रू यहाँ पर मैं कनेक्ट हो चुका हूँ। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, मिनिमम हंड्रेड टोकन तो आपके पास होने चाहिए। थाउजेंड है तो वो बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। अगर आप इसको होल्ड कर रहे हैं तभी आपको ये काम करना है। ये नहीं है कि भाई आप इसको बाय करके यहाँ पर आके डेलीगेट करें कि फ्यूचर में आपको Airdrop मिलेगा, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आप होल्ड करते हैं तो उसको यूटिलाइज करें। तो मैंने अलग अलग वॉलेट्स में जो है टोकन्स को डिस्ट्रीब्यूट करके यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है। जैसे कि ये जो मेरा मेन वॉलेट है यहाँ पर तकरीबन हज़ार टोकन मैंने रखे हैं और यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने किसी को डेलीगेट करके रखा है। अगर आप यहाँ पर एक्टिव हैं और इनके जो प्रपोजल्स आएंगे आप खुद आके यहाँ पर वोट करेंगे तो आप अपने आप को भी डेलीगेट कर सकते हैं। ये जो अपडेट डेलीगेशन लिखा हुआ है ना, इसके ऊपर आप क्लिक करें तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। My self के ऊपर आपको क्लिक करना है। पहले आपने जिसको भी डेलीगेट करके रखा है आप जो है अपने आप को रीडेलीगेट कर सकते हैं। यहाँ पर साइन इन की एक ट्रांजैक्शन है, इसको मैं साइन कर लेता हूँ। कंफर्म के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ तो ट्रांजैक्शन यहाँ पर सबमिट हो चुकी है। अब अगर पेज को मैं रिफ्रेश करूँगा तो ये जो नाम है ये हट जाएगा और यहाँ पर सेल्फ आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये जो टोकन्स हैं मैंने सेल्फ डेलीगेट करके रखे हैं। फॉर एग्जाम्पल आप बिजी हैं, आप चाहते हैं कि भाई मैं यहाँ पर प्रपोजल के ऊपर आके वोट नहीं करूँगा, मेरे बदले कोई और जो है वोट करे, तो आप क्या करें, यहाँ से Syncswap को चूज़ कर सकते हैं। ये जो Syncswap लिखा हुआ है इसके ऊपर आप क्लिक करें, इसको जो है नए पेज के ऊपर ओपन करें न्यू टैब के अंदर। यहाँ पर आपको इनका एड्रेस दिखाई देगा जो कि आपको कॉपी करना है। डायरेक्टली आप यहाँ से डेलीगेट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको तरीका बता रहा हूँ कि यहाँ से आप कॉपी कर लें, दोबारा से पिछले पेज के ऊपर चले जाएं, यहाँ पर अपडेट डेलीगेशन के ऊपर क्लिक करें। My self वाला तो मैंने करके दिखा दिया, अब आप किसी और को कर रहे हैं तो समवन एल्स के ऊपर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर एड्रेस पुट करना है, डेलीगेट वोट्स इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। एक छोटी सी दोबारा से साइन इन ट्रांजैक्शन होगी, तो ये साइन इन ट्रांजैक्शन आपको साइन करना है, कंफर्म करना है, ये ट्रांजैक्शन यहाँ पर सबमिट हो जाएगी। इस तरीके से आप किसी और के थ्रू यहाँ पर वोटिंग कर सकते हैं, किसी और को अपने टोकन्स जो है डेलीगेट कर लें। टोकन्स आपके वॉलेट में ही रहेंगे, बस उनके पास वोटिंग पावर चली जाएगी, वो आपके बदले यहाँ पर आकर वोटिंग करेंगे। पर्सनली अगर मैं अपनी बात करूँ तो यहाँ पर मैं सेल्फ डेलीगेट करके रखूँगा और प्रपोजल के ऊपर खुद आके वोट करूँगा, क्योंकि ऑप्टिमिज्म का जो सेकंड Airdrop हुआ था उसमें जिन लोगों ने वोटिंग में पार्टिसिपेट किया था उनको ज़्यादा टोकन्स मिले थे। बाकी बात कर लेते हैं Airdrop अपॉर्चुनिटी की। तो यहाँ पर ये जो Syncswap है इनका टोकन अभी तक नहीं आया। पिछले छः आठ महीने से मैं ज़्यादा कोई एक्टिव नहीं था, मैंने इनको यूज़ नहीं किया, लेकिन अब जो है मैं इसको स्टार्ट करूँगा, दोबारा से यूज़ करना स्टार्ट करूँगा। आप भी जो है इसके ऊपर ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, कुछ लिक्विडिटी प्रोवाइड करके रख सकते हैं। इनका जो प्लेटफॉर्म है इसको यूज़ करें, जैसे यूनिस्वाप है इसी तरीके का ये प्लेटफॉर्म है zksync के ऊपर। तो zksync का सेकंड Airdrop हो ना हो, इनका Airdrop ज़रूर होगा, ठीक है। तो ये एक क्लियर कट अपॉर्चुनिटी आपके पास है, यहाँ से आप जो है सिंक टोकन को ईजिली अर्न कर सकते हैं फ्यूचर में, ठीक है दोस्तों। तो Airdrops को लेकर फिलहाल मैं इसी डेप के ऊपर रहूंगा, ज़्यादा मैं डाइवर्सिफाई नहीं कर रहा क्योंकि इतना टाइम ही नहीं होता। तो गिनी चुनी जो चीज़ें होंगी उन्हीं के ऊपर मैं फोकस करूंगा, गिने चुने जो टोकन्स होंगे उन्हीं के अंदर मैं इन्वेस्ट करूंगा। बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन भी एक मिस्टेक है, ठीक है। डाइवर्सिफाई करना चाहिए लेकिन बहुत ज़्यादा भी ना करें। हर Airdrop के ऊपर टाइम ज़ाया करने के लिए टाइम मेरे पास भी नहीं है, आपके पास भी नहीं है। जहाँ पर कुछ अपॉर्चुनिटी दिखाई दे वहाँ पर अपना टाइम एनर्जी हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो भाई ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अब आप थोड़ा सा जो है प्यार दिखाएं, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। ट्विटर के ऊपर इस वीडियो को मैं शेयर करूंगा तो काइंडली उसको रीपोस्ट करें। स्पेशली टाइम निकाल के ये वीडियोस मैं बना रहा हूं। अभी हम बहुत ही क्रूशियल टाइम के ऊपर हैं, अल्ट कॉइन सीजन बिल्कुल स्टार्ट होने वाला है, तभी ये वीडियोस मैं बना रहा हूँ। आने वाले टाइम में कुछ अल्ट कॉइन्स मजीद मैं आपके साथ शेयर करूंगा, बस आप सपोर्ट दिखाते रहें, मैं ज़बरदस्त कंटेंट आपके लिए लेके आता रहूँगा। आज के लिए इतना ही, आपसे मैं फिर मिलूंगा एक और वीडियो में एक और ज़बरदस्त टॉपिक के साथ।